हेलो ब्यारे बच्चो तो देखिए मैंने थोड़े दिर पहले ही आपको अपडेट दिया था कि प्राइम मिनिस्टर मोदी जी का मीटिंग है और उस मीटिंग में ये नियूज आ गई है कि जो कि 10th का एक्जाम है वो कैंसल कर दिया गया है और 12th का एक्जाम जो है वो दिख रहा है तो उसके लिए तो हम अपडेट आपको जरूर करेंगे और मैंने आपको बताया था कि मैं तुरंद आपको अपडेट दूंगी तो मैं दे रही हूं कि 10th का और 12th का जो एक्जाम है वो अभी फिलहाल CBSE का कैंसल कर दिया गया है और 12th का पोस्टपॉन कर दिय गया है तो आने वाले समय में आपका हो सकता है 36 गार बोर्ड का भी एक्जाम कैंसल हो जाए सारी महनत रंग लाती दिख रही है बचो बस आपका सपोर्ट चाहिए आप ऐसे ही सपोर्ट करते रहे है और जो बच्चे इससे परेशान है कि उनका एक्जाम क्यों नहीं हो रहा है तो अपनी जान न लीजिए और ये एक्जाम आफलाइन नहीं हो रहा है इसमें बहुत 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 अच्छी बात है तो आप सब के लिए बहुत अच्छी नियोज है तो बच्चे जादा से जादा आपके सपोर्ट की जरुवत है आपके साथ मैं शुरू से हू कि कैसे भी करके बच्चों का एक्जाम जो है वो दूसरे तरीके से लिया जाए यानि की इंटर्नल एसेस्मेंट के जरीए और ये होता नजर आ रहा है इसलिए आपके सपोर्ट की जरुवत है हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए इंस्टाग्राम, टेलिग्राम और वीडियो को शेयर कीजिए क्योंकि हम हमेशा आपको खबर देते हैं सबसे पहले